मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं prahar times. महाराष्ट्र से एक सनसनीखेज मामला सामने आया है, जहां अमरावती जिले के ACP ने अपनी पत्नी और भतीजे की गोली मारकर हत्या कर दी है। इसके बाद अपनी रिवॉल्वर से खुद को गोली मार ली है। जानकारी के मुताबिक पुणे में ACP भरत गायकवाड़ सत्तावन साल के हैं, जिनका परिवार रहता था। ACP ने इस घटना को सोमवार सुबह साढ़े तीन बजे के आसपास में अंजाम दिया है। घटना के बाद परिवार के अन्य सदस्यों की मदद से तीनों को अस्पताल पहुंचाया गया, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी। मामले में महाराष्ट्र पुलिस ने कहा है कि गायकवाड़ अमरावती में ACP पद पर तैनात थे। घटना के बाद परिवार के सदस्यों ने पुलिस को सूचित किया, जिन्होंने तीनों को जुपिटर अस्पताल पहुंचाया। वहां पर डॉक्टरों ने उनकी पत्नी मोनी चौवालीस साल और भतीजे दीपक पैंतीस साल को मृत घोषित कर दिया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक गायकवाड़ छुट्टी पर घर वापस आए थे। उनके पास दो रिवॉल्वर थी, एक उनकी निजी जबकि दूसरी सर्विस। ऐसे में ये भी पता चलाया जा रहा है कि उन्होंने घटना को किस रिवॉल्वर से अंजाम दिया था। गायकवाड़ के करीबियों के मुताबिक उनका सर्विस रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा था। वो पहले सीनियर पुलिस इंस्पेक्टर थे। हाल ही में उनका प्रमोशन हुआ था, जिसके बाद वे ACP बन गए थे। उनको अमरावती में तैनात किया गया था, लेकिन वो छुट्टी लेकर घर आए हुए थे और यहीं पर गायकवाड़ ने पहले पत्नी को गोली मारी, उसके बाद अपने भतीजे को गोली मारी, उसके बाद खुद को गोली मारकर जीवन लीला समाप्त कर ली है। लेकिन अभी तक इस पूरे हत्या की वजह जो है ये साफ नहीं हो पाई है।